हेलो डियर गाईज कैसे हैं आप सब सर्दियों का मौसम आ चुका है और सर्दियों की मौसम में गरम गरम आलू के पराठे मिल जाए तो फिर बात ही कुछ और है तो इसलिए आज हम बनाने जाह रहे हैं पोटेटो चीज पराठा बीज वीच में मैंने कुछ टिप्स दिये जो स्टार्ट करते हैं मैं हूँ एकता और आप देख रहे हैं लुक ओन टुकुक ओन पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हमें आठा अच्छा गुनना जरूरी है इसके लिए आठा हम नरम गुनेंगे इसके लिए मैंने यहां पर तीन कटोरी आठा लिया है उसमें आधी आठे में थोड़ा सा पानी लगा कर रखते हैं दस से पंदा मिनट के लिए आठा बहुत अच्छा रैडी हो जाएगा इसके बाद हमें आप च्छे से साथ उबले हुए आलू ले लेते हैं जिसे मैंने पहले ही उबाल कर रखा था इतने आलूं से 6 से 7 पर आठे बनकर लाज बारिक कटा हुआ और उसके बाद थोड़ी सी हरिमेच अद्रक और लतन अगर आप लतन खाना पसान नहीं करते हैं तो बिलकुल न डाले लेकिन अद्रक और हरिमेच जरूर डाले क्योंकि अद्रक और हरिमेच से पराठो का टेस्ट डबल हो जाता है इसलिए इसे डा बिलकुल न भूले ते इंदेनों चीजों को बारिक चौप कर लिया है इसे भी हम इसमें डालेते है इसके बाद हम इसमें दाल लेते हैं आधी चमद से थोड़ा सा जाटा नमक आधी चमद लाल मेश एक चमद और अब मैं इसमें डाल रही हूं थोड़ा सा पनीड जिससे इसका टेस्ट और जारा बढ़ जाता है अगर आपके पास पनी नहीं है तो आप इसे skip कर सकते हैं सिर्फ आलू का पराथा भी सकते हैं इसकी बाद हम इसमें डालेंगे हरा धनिया हरा धनिया बहुत इनपोर्टेंट है आप जरूर डाले इसकी बारी से अच्छी तरह से मिक्स कर ले और अगर कोई गुटली रहे गई हो तो उसे भी मैश कर दें अब हम चलते हैं आटे की तरफ ये देखिए आटा कितना नरम हो चुका है इसमें तेल घी किसी चीज की जरुवत नहीं है आटा बहुत सॉफ्ट रहता है एक और टिप में आपको बताती हूं आटे को इस तरह से किसी कंटेनर में डाल कर धक कर रखे तो आटे की उपर जो पपड़ी जम जाती है वो आपकी कभी नहीं जमेगी और हम लोग पलोथन यूज करते हैं मतलब की जो सुखा आठा यूज करते हैं उसे भी हम डब्बे में डाल कर रखे तो उसमें चीटियां कभी नहीं आएंगी और आपको रोज और प्लेट में आठा निकालने की और उसे फ्रेज में सभालने की जरुवत भी नहीं पड़ेगी तो अब हम इस आठे से लोईयां त्यार कर लेते हैं लोईयां में आपको दिखा देती हूँ इतने बड़े साइच की होनी चाहिए इससे बड़ा साइच ना रखे नहीं तो पराठे में आठे आठे का तेज चारता है अब हम इस दोनों लोईयों से छोटी-छोटी सी त्वैसमे लोई तोड़ी थी त्वोड़ी तदियार करेंगे से इसके बाद इसमें ठोड़ा गीवा लगा लेते हैं, अगर आपको प्रिस्पी और जहिक्स लिज़िया जड़ाएं इसके बाद हमें इसमें लगा लिगते हैं, जो मनें रैडी करकर रखाता हैं, मज़ेश ब् जिससे बच्चे काफी अट्रक्ट होते हैं अब हम उपसे जो हमारी बड़ी वाली लेयर थी वो हम लगा देते हैं और इस तरीके से डोनों लेयर को हम चिपका लेते हैं अब हम थोड़ा सा हाथ से इसे टैप करते हैं अगर कहीं पर लेयर नहीं चिपकी है तो भी चिपक जाती है, थूड़ा सा आटा डस्ट करकर इसे हल्की हाँथों से रूल कर लेते हैं, अब हम इसे पलट पलट कर बेल लेते हैं, अगर आपको बीच पलोटल लगाने के जरूर परती है, तो आप बिल्कुल लगा सकते हैं, बहुत ज्यादा आटा ना लगाए ये देखी पराटा बनकर बिल्कुर रैडी हो गया है अगर आपका मसाला बाहर निकल जाता है तो आप क्या करें थूड़ा मसाला भरे और अगर ज्यादा मसाला भरना चाहते हैं तो किनारे से उसे अंदर की तरफ दबाते जाएं अब हम प पराठे को डालकर हम एक मिनटे से पकाना है और फिर इसे पलट देना है पलटने के बाद हम उपा से घी लगा देते हैं साइड में घी लगाना बिल्कुल न भूले इसे पराठे का टेक्शर बहुत अच्छा आता है अगर आप मसाले को बिल्कुल अंदर की तरफ रखना च करकर हम सेख लेते हैं यह देखिए कितना लाल लाल क्रिस्पी पराठा बनकर रेडी हुआ है तो आ रहा है ना दोस्तों मुझ में पानी जल्दी से बनाईए देर की ठंड आ चुकी है गरम गरम आलू के पराठे बनाईए मजे लीजिए और मुझे कमेंट करकर जरूर है तो ऐसा नहों इसके लिए हम क्या करें जो छोटी वाली लोई हमने ली है उसमें किनाले में थोड़ा सा पानी लगा ले और जब हम उपर से दूसी लोई डालते हैं तो उससे अच्छी तरह से चिपकाले प्रेस करके तो मसाला बिलकुल बाहा नहीं निकलेगा तो अगर आपको मेरे यह वीडियो पसंद आया मेरे दीवे टिप्स पसंद आये तो जल्दी से मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजे क्योंकि मैं इसी तरह की हर रेसीपी के साथ आपको टिप्स देती रहती हूं जैसे आपका खाना बिलकुल परफेक्ट बने अलग-अलग टाइप अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो जल्दी से लाइक करिए देर मत करिए और जाना से जाराए इसे शेयर करिए तो चलिए फ्रेंजे के साथ हम मिलते हैं आगले वीडियो में एक नई रेसीपी के साथ तब तक के लिए बाए बाए एंड टेक येर